हेलो एवरीवन, तो कैसे आप सभी? I hope आप सभी स्टूडेंट ठीक होंगे। तो मैं विवेक आपका फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार College Updates में। तो देखिए, जैसा कि कई स्टूडेंट हैं जिनके पास English A, English B, English C होगी First Semester में, बट अब उनको ये डाउट है कि English A, English B, English C इनमें डिफरेंट क्या है, क्या क्या डिफरेंस है इन सब में, क्या क्या अलग है। तो इस वीडियो में मैं आपका यही डाउट क्लियर करूंगा। एक्चुअली बीए प्रोग्राम और बीकॉम के पास तो ए बी सी ज़रूर होगी, चाहे आप सोल से हो, एन सी वेब से हो, चाहे रेगुलर से हो। तो मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि तीनों इंग्लिशों में क्या क्या डिफरेंस होता है और तीनों का लेवल क्या है और किस तरीके से इसमें क्वेश्चंस बनाए जाते हैं, ठीक है। तो उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि आज के टाइम पे First Semester की हर एक अपडेट आपको हम ही प्रोवाइड करवा रहे हैं, चाहे आपका स्टडी मटेरियल क्यों ना हो या नोट्स वगैरह के रिगार्डिंग क्यों ना हो और चाहे आपके चैप्टर्स वाइज क्यों ना हो, सारी चीज़ हम टाइम टू टाइम आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं। और कई ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो ये कहते हैं कि सर हमने एडमिशन तो ले लिया है बट हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा था। कि समझने वाली बात है कि जब आप समझना चाहोगे तो ही तो आप समझ पाओगे। हम तो समझा रहे हैं बट उसके बाद भी आप नहीं समझ पा रहे तो हम क्या करें। हम इस, इतना अच्छा समझा देते हैं कि आपको कॉलेज वाले भी इतना अच्छा नहीं समझा पाएंगे, बट हम कोशिश यही कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट तक हम पहुंच पाए। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप जो भी First Semester से रिलेटेड जो भी वीडियो आए करें आप उसे शेयर कर दे करो अपने फ्रेंड के बीच में जो भी First Semester में है, अब वो सोल से या नॉन से अगर पढ़ाई कर रहा है, सोल या एन सी वेब से, क्योंकि उनकी काफ़ी हेल्प हो जाएगी। हम तो कोशिश यही करते हैं कि जो ज़्यादातर स्टूडेंट हमारे हमारे साथ जुड़ जाए, ताकि First Semester, क्योंकि आपका पहली बार है इसीलिए आपको डर लग रहा है, ठीक है। तो इसीलिए हम आपको कोई परेशानी नहीं होने देंगे, हमको हम आपको सारी अपडेट देंगे। तो इसी के रिगार्डिंग एक इन्फॉर्मेशन ये है कि English A, English B, English C में क्या अंतर है। देखिए, पहली चीज़, आपके पास ए बी होगी किसी स्टूडेंट के पास, किसी का बी भी होगी, किसी के पास सी भी होगी, ठीक है। पहले तो कमेंट करके बता देना कि किस किस के पास कौन कौन सी है। English ए वो है Literature, English बी वो है Proficiency, English सी वो है Fluency, ठीक है। ये तीन इंग्लिश है, एस ओ एल के अंदर भी है, एन सी मतलब डी यू के अंदर यही तीन इंग्लिश है, ठीक है। अब पहली चीज़, ए बी सी क्यों दी गई है सर, ऐसा क्यों नहीं सबको ए मिल जाए? देखिए, जिन्होंने ट्वेल्थ तक, दोबारा मैं रिपीट कर रहा हूँ, जिन्होंने ट्वेल्थ तक इंग्लिश पढ़ी हुई है, जैसे स्कूल में या किसी बोर्ड में आपने कहीं से पढ़ी हो, ट्वेल्थ क्लास जहाँ से पास की हो, जिन्होंने ट्वेल्थ तक इंग्लिश पढ़ी हुई है तो आपको English ए में, जिन्होंने ट्वेल्थ पढ़ी हुई है, ट्वेल्थ तक इंग्लिश इंग्लिश सब्जेक्ट लेके पढ़ा हुआ है, तो आपको English ए मिलेगी, और अगर आपने टेंथ तक यानी दसवीं तक अगर आपने इंग्लिश पढ़ी हुई है तो आपको इंग्लिश बी मिलेगी यानी प्रोफिशिएंसी मिलेगी। अगर आपने एट क्लास तक इंग्लिश पढ़ी हुई है तो आपको Fluency मिलेगी। समझ गए बात? मतलब एक तरीके से लेवल बांट दिया है। अगर आपने ट्वेल्थ तक इंग्लिश आपके पास है तो आप ए ले ले, टेंथ तक है बी ले ले, या अगर आप एट तक है सी ले ले, ये ऑटोमेटिकली आपको बाय डिफॉल्ट मिल जाती है। ठीक है, अब चीज़ देखिए तीनों में डिफरेंसेस क्या है। डिफरेंसेस कुछ नहीं है, डिफरेंसेस आपके लेवल का है। जो ट्वेल्थ वाला है उसके लिए लिटरेचर हार्ड है, जो टेंथ वाला है उसके लिए लिट, ये आपकी प्रोफिशिएंसी हार्ड है, जो एट्थ तक है वो आपकी Fluency हार्ड है। साफ सीधी बात है, जहाँ तक आपने पढ़ी है उसी लेवल की तीनों इंग्लिश है। ठीक है, अब देखिए अब मेन चीज़ क्या है, लिटरेचर कैसी इंग्लिश है। लिटरेचर में आपकी ज़्यादातर आपकी मान के चलिए कि नॉवेल्स आती हैं। जी हाँ, इसमें नॉवेल्स पूछे जाते हैं। अगर इसका मैं क्वेश्चन पेपर आपको आने वाले टाइम पे दिखाऊंगा, बट अभी आप समझ लीजिए डिफरेंस। इसमें नॉवेल्स आते हैं। नॉवेल्स कैसे आते हैं कि एक्टिव पैसिव वॉइस आएंगे, मतलब एक पैराग्राफ दे, दे दिया जाएगा और उसी के नीचे उसी को पढ़ के आपको उसके आंसर देने हैं। कुल मिला के ऐसे सवाल इसमें आते हैं। पोएट्री आती है, नॉवेल्स आते हैं और आपके स्टोरीज आती है, ये या लिटरेचर में आपके पूछे जाते हैं। ठीक है, और प्रोफिशिएंसी में क्या आता है? प्रोफिशिएंसी में आपकी आधे बुक्स के बुक्स से जो आपकी बुक्स रहती है उसमें से क्वेश्चन आंसर बनाए जाते हैं और आधे आपकी ग्रामर आती है। और अगर Fluency की बात करूँ उसके अंदर नब्बे परसेंट ग्रामर है और कहीं ना कहीं दस परसेंट कहीं ना कहीं आपका टेक्स्ट बुक में से उठाया जाते हैं क्वेश्चन आंसर, जैसे वर्ड मीनिंग हो गए आपके। ठीक है, बाकी Fluency तो ये मान के चलिए इसके अंदर पूरी की पूरी ग्रामर है, application, letter, fill in the blanks और आपके, आपके एक पैराग्राफ दे, दे दिया जाएगा इंग्लिश में, उसको हिंदी में ट्रांस-, ट्रांसलेट करना। तो कुल मिला के ये नब्बे परसेंट Fluency वाली वो ग्रामर आती है, इसमें आपकी फिफ्टी फिफ्टी रहती है प्रोफिशिएंसी में। और लिट-, लिटरेचर तो पूरी की पूरी नोवेल पे आधारित है, यानी कि अगर आपको साहित्य पढ़ने का शौक है तो आप प्रोफिशिएंसी आपको मिलेगी। मतलब एक पैसेज होगा, उसी पैसेज को पढ़ के आपको आंसर देने होंगे। इस तरह का आपको लिटरेचर का पेपर देखने को मिलता है। ठीक है, तो मैं आने वाले टाइम पे तीनों पेपर दिखाऊंगा आपको, क्वेश्चन पेपर और किस तरह इनका पैटर्न होता है, उसके लिए आप निश्चिंत रहिए। बस अभी आप यही समझ लीजिए कि ए बी सी का मैटर क्या है। ट्वेल्थ तक ए, टेंथ तक बी और एट तक सी। ठीक है, तो वीडियो समझ में आई होगी, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और धीरे-धीरे करके मैं First Semester के लिए सारी वीडियोस बना दूंगा जितनी आपके लिए ज़रूरी है, जितनी भी आपके लिए एग्जाम में आपके लिए बेनिफिट करेगी। और ज़-, ज़रूर बताइएगा कि आपके पास कौन सी इंग्लिश है। ए का नाम है lit-, through English through lit-, literature और बी का नाम है इंग्लिश प्रोफिशिएंसी और सी का नाम है इंग्लिश Fluency। ठीक है, तो फर्दर कोई भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कर देना। Thank you so much.